हेलो सेलर्स, स्वागत है आपका हमारे हिंदी यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है indienlernen. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे फ्लिपकार्ट के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये अपडेट आई है फ्लिपकार्ट कमीशन को लेकर। तो अगर आप जानना चाहते हो कि कौन सी कैटेगरी में कितना कमीशन चेंज होने वाला है और ये कब से इम्प्लीमेंट होगा, तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा जरूर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आ चुके हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि कौन से वर्टिकल में चेंज होने वाला है। लाइफस्टाइल कैटेगरी के अंदर, तो लाइफस्टाइल कैटेगरी में जितनी भी सब कैटेगरीज है उन सब में चेंजेस होने वाला है सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस से नए कमीशन रेट्स। जी हाँ दोस्तों, तो फॉर एग्जांपल के तौर पे मैं दो तीन सब कैटेगरी आपको बता दूंगा, क्योंकि मैं सारी बताने जाऊंगा ना तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी। तो फॉर एग्जाम्पल के तौर पे अगर मेरा प्रोडक्ट अगर मैं सेल कर रहा हूँ बेल्ट, तो उसका सेलिंग प्राइस अगर तीन सौ के अंदर आता है, यानी कि जीरो से लेके तीन सौ के बीच है, तो मुझे अभी करंट कमीशन देना पड़ रहा है थ्री परसेंट। तो वही सेम प्रोडक्ट अगर मैं बेचूंगा सत्ताईस अप्रैल के बाद, तो यहाँ पे मेरा कमीशन लग जाएगा फाइव परसेंट, यानी कि टू परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। तो वो आपको चेक करना होगा कि आपको प्रॉफिट मिल रहा है कि नहीं, उसका प्राइस रिवाइज करना है कि नहीं, है ना। उसके बाद यहाँ पे हम आते हैं, अगर मेरे प्रोडक्ट का प्राइस तीन सौ से लेके अगर पाँच सौ तक है तो यहाँ पे मुझे अभी देना पड़ रहा है कमीशन फाइव परसेंट। वो जो रिवाइज होगा ट्वेंटी सेवन्थ को, वो वहाँ पे होगा सेवन परसेंट, यानी कि आप देख सकते हो जीरो से लेके पाँच सौ के बीच टू टू परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। तो यहाँ पे आपको अपने सेलिंग प्राइस चेंज करने की ज़रूरत है। अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा आ, कोई मेजर फर्क नहीं पड़ रहा है तो आप प्राइस चेंज मत कीजिएगा। अगर आपको लग रहा है कि बहुत नुकसान हो रहा है तो आप प्राइस चेंज कर दीजिएगा। उसके बाद हम आते हैं, अगर आपके प्रोडक्ट की प्राइस पाँच सौ से लेकर हज़ार के बीच है तो वो उसका अभी कमीशन लग रहा है ट्वेल्व परसेंट, वो सेम he as it is लगने वाला है। और यहाँ पे अगर प्रोडक्ट का प्राइस वन थाउजेंड अबव है तो वो भी सेम ही रहने वाला है, यानी कि इन दोनों में चेंजेस नहीं होगा। जीरो से तीन सौ और तीन सौ से पाँच सौ के बीच में ही कमीशन इसमें रिवाइज हुआ है। फॉर एग्जाम्पल हम दूसरी कोई सब कैटेगरी लेते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे साड़ी लेते हैं। अगर आप साड़ी सेल कर रहे हैं तो यहाँ पे कमीशन जीरो से तीन सौ के बीच अगर आप सेल कर रहे हो तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं देना है, यानी कि जीरो परसेंट कमीशन है। सेम यहाँ पे भी सेम ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। और अगर आपका सेलिंग प्राइस तीन सौ से लेके पाँच सौ में है तो उसमें भी कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। तो यहाँ पे पहले आपको देना पड़ रहा था तीन परसेंट, यहाँ पे भी तीन ही देना है। अगर आपके प्रोडक्ट का प्राइस यानी कि साड़ी का प्राइस पाँच सौ से लेकर हज़ार के बीच है और वहाँ पे अभी कमीशन आप दे रहे हो एट परसेंट, वो आपको देना पड़ सकता है सत्ताईस के बाद नौ परसेंट, यानी कि यहाँ पे वन परसेंट इंक्रीज हुआ है। बाकी आप देख सकते हो rate same as it is है, इसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ है, सिर्फ वन परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है साड़ी साड़ी वर्टिकल में। जैसे कि मैं यहाँ पे बात करूँ लैपटॉप बैग, अगर आप प्रोडक्ट सेल कर रहे हो लैपटॉप बैग का तो यहाँ पे आप दे रहे हो कमीशन करंट जीरो से अगर आप तीन सौ के बीच सेलिंग प्राइस है तो फोर परसेंट, तो यहाँ पे भी सेम ही, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। तीन सौ से पाँच सौ के बीच में भी कोई चेंजेस नहीं है और पाँच सौ से लेके हज़ार में भी कोई चेंजेस नहीं है। और अगर हज़ार के अबोव है तो यहाँ पे एट पॉइंट फाइव परसेंट अभी दे रहे हो तो वो अभी आपको देना पड़ सकता है नाइन परसेंट, यानी कि यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट है। जी हाँ दोस्तों, कुछ सेलर्स के लिए ये कमीशन एकदम अच्छा रहेगा और कुछ सेलर के सेलर्स के लिए एक थोड़ा प्रॉफिट कम हो जाएगा, क्योंकि इसमें कई कैटेगरी में कमीशन बढ़े भी है और कई कैटेगरी में सेम ही रहे और कई कैटेगरी में कम भी हुआ है। तो ये नहीं कह सकते कि एकदम ये खराब है अपडेट। आप मुझे कमेंट करके बताइए ये अपडेट आपको कैसा लगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो ना तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है हमारी नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Thanks for watching.